बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, I am Mudassar Ali Sharif, your chemistry teacher. Students, chemistry second year, हम चैप्टर नंबर वन डिस्कस कर रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक है IONIZATION ENERGY। Student, IONIZATION ENERGY का जो टॉपिक है आपने फर्स्ट ईयर में चैप्टर नंबर सिक्स में भी पढ़ा है और सेकेंड ईयर में भी इस टॉपिक को शामिल किया गया है IONIZATION ENERGY को, जिसको आज हम डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। Student, examination point of view से और एंट्रेंस टेस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों तरह से ये जो टॉपिक है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपने इसको ध्यान से समझना है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को साथ साथ राइट डाउन कर लेना है और अच्छे तरीके से इसको प्रिपेयर करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। जी students, IONIZATION ENERGY। Students, IONIZATION ENERGY is also called ionization enthalpy. Ionization energy is also called ionization enthalpy. और स्टूडेंट्स, इसको हम एब्रीवेट करते हैं I dot E से। I dot E stands for ionization energy और IONIZATION enthalpy. Student, topic start करने से पहले मैं सबसे पहले एक टर्म को एक्सप्लेन करना चाह रहा हूं, that is ionization. What is ionization, और फिर मैं अपने एक्चुअल टॉपिक की तरफ मूव करूं। स्टूडेंट्स, जब आप आयोनाइजेशन का लफ्ज बोलते हैं तो आयोनाइजेशन का मतलब है कि जब कोई एटम या मॉलिक्यूल इलेक्ट्रॉन लूज या गेन करे तो इसके नतीजे में अगर एटम है तो आयन बनेगा, मॉलिक्यूल है तो मॉलिक्यूलर आयन बनेगा। That process is called ionization. Students, ये मैंने आपको जनरली डेफिनेशन बता दी कि एटम या मॉलिक्यूल का इलेक्ट्रॉन का लूज करना या गेन करना आयोनाइजेशन कहलाता है। स्टूडेंट्स, अब मैं इस आयोनाइजेशन को पर्टिकुलरली अपने टॉपिक के हवाले से बात करने जा रहा हूं। तो हमारे टॉपिक के लिहाज से जब मैं IONIZATION ENERGY की बात करूंगा तो आयोनाइजेशन का मतलब है कि जब कोई एटम इलेक्ट्रॉन लूज करता है उसके नतीजे में डेफिनेटली इलेक्ट्रॉन लूज किया है तो उसके नतीजे में क्या बनेगा, ion, which is positive ion, that is also called cation, and this process is called ionization. Students, पहले मैंने आपको जनरली बता दिया कि ये एटम भी हो सकता है, मॉलिक्यूल भी हो सकता है, ये इलेक्ट्रॉन लूज भी कर सकता है, ये इलेक्ट्रॉन गेन भी कर सकता है, लेकिन अपने टॉपिक के कॉन्टेक्स्ट में मैंने रिस्ट्रिक्शन लगा दी कि जब आपने IONIZATION ENERGY की बात करनी है तो फिर आपने कहना है कि atom which is the particle of element, जब एटम इलेक्ट्रॉन लूज करता है तो उसके नतीजे में पॉजिटिव आयन बनता है, that process is called ionization. और स्टूडेंट, एटम से पॉजिटिव आयन बनाने के लिए जितनी आपको एनर्जी रिक्वायर्ड होती है that is called IONIZATION ENERGY और IONIZATION ENTHALPY. स्टूडेंट्स, मैंने अभी आपसे क्या कहा कि जब कोई एटम इलेक्ट्रॉन लूज करता है, and atom is the particle of element, the smallest particle of element, तो यहां से मैंने ये कंक्लूड किया कि IONIZATION ENERGY की जो टर्म है दैट इज एलिमेंटल प्रॉपर्टी, यानी it is related with element, elemental property. Students, अभी मैंने क्या कहा इसके साथ ही कि जब एटम इलेक्ट्रॉन लूज करता है, पॉजिटिव आयन बनाता है, तो इसके लिए हम उसे क्या देते हैं? एनर्जी। एनर्जी की बहुत सी शक्ल है, यहां पे जो हम एनर्जी उसको देंगे that is in the form of heat. इसका मतलब ये हुआ कि IONIZATION ENERGY is thermodynamic property. Thermo, therm से है जिसका मतलब होता है हीट, क्योंकि एटम से आयन जब बनना है इलेक्ट्रॉन को निकाल के, तो इस दौरान हम एनर्जी सप्लाई करते हैं in the form of heat. इसी वजह से मैंने क्या कहा कि दैट इज थर्मोडायनामिक प्रॉपर्टी। चूंकि ये हीट है, एनर्जी की शक्ल है, तो जाहिर बात है फिर हम IONIZATION ENERGY के लिए यूनिट भी वही यूज करेंगे जो कि यूजुअली एनर्जी के लिए यूज करते हैं। और वो यूनिट कौन सा है? वो यूनिट है किलो जाउल पर मोल, या वो यूनिट हो सकता है किलो कैलोरीज पर मोल, या स्टूडेंट्स वो यूनिट हो सकता है electron volt. These are all units of energy. तो स्टूडेंट्स अब आइए जो IONIZATION ENERGY की प्रॉपर डेफिनेशन है। क्या डेफिनेशन है? The minimum quantity of energy required to remove an electron from the outermost shell of the isolated gaseous atom. Students यहां पे कुछ टर्म्स हैं इंपॉर्टेंट, जैसे एक टर्म है मिनिमम क्वांटिटी, ये मिनिमम का लफ्ज क्यों यूज हुआ। दूसरी टर्म है रिक्वायर्ड, मतलब ये कि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जब आपने एटम में से इलेक्ट्रॉन को लूज करवाना है तो उसके लिए आप क्या सप्लाई करते हैं? एनर्जी। क्यों एनर्जी सप्लाई करते हैं? तीसरी बात यहां पे लिखी हुई है आउटर मोस्ट शेल, ठीक होगी स्टूडेंट्स बात। और चौथे नंबर पे हम डिस्कस करेंगे जो बात है आइसोलेटेड गैशियस एटम। एटम पे तो अब आपको कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए क्योंकि मैंने पहले कह दिया कि इट इज एलिमेंटल प्रॉपर्टी।
स्टूडेंट्स एक मिसाल लेते हैं, जैसे फर्ज कर लीजिए कि हमारे पास मैग्नीशियम का एटम है। मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर होता है 12। 12 एटॉमिक नंबर का मतलब है कि इसमें प्रो, इसके न्यूक्लियस में प्रोटॉन की तादाद 12 है और इसमें इलेक्ट्रॉन भी कितने हैं, 12। स्टूडेंट्स आपको ये बात पता है कि किसी भी एटम में मौजूद जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनके ऊपर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रही होती है, किसकी, न्यूक्लियस की। यानी ये बात मैं कहना चाह रहा हूं कि electrons in an atom are under the influence of nuclear attraction. Nucleus में जो, जो प्रोटॉन है वो इलेक्ट्रॉन के ऊपर क्या लगा रहा होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जैसा कि यहां पे मैग्नीशियम के केस में। अब अगर मैं चाहता हूं कि मैग्नीशियम में से इलेक्ट्रॉन को रिमूव करवाऊं, कौन सा इलेक्ट्रॉन, वैलेंस शेल वाला इलेक्ट्रॉन रिमूव करवाऊं, तो मुझे उसके लिए जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है किस किस के दरमियान, between nucleus and electron, valence shell के जो इलेक्ट्रॉन है, उस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को क्या करना पड़ेगा, ओवरकम करना पड़ेगा। और उस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ओवरकम करने के लिए मैं एनर्जी सप्लाई करूंगा in the form of heat. तो जब मैं एनर्जी सप्लाई करूंगा तो इसका वैलेंस शेल क्या हो जाएगा, वैलेंस शेल में जो जो इलेक्ट्रॉन है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, वो यहां से क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। जब एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो यहां से क्या बन जाएगा, एम जी प्लस वन। और इसके लिए जो हमें एनर्जी रिक्वायर्ड है that is 738 kilo joule per mole. Students total 12 electron थे, लेकिन मैंने एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करवाया, पहले इलेक्ट्रॉन को रिमूव करवाया, तो मैं इसे कहूंगा that is first IONIZATION ENERGY, यानी मैं इसको लिख दूंगा I dot E one, one means to remove the first electron. Students मैं यहां पे आपको फिर बताता चलूं कि अब आपको ये बात क्लियर हो जानी चाहिए कि आपको एनर्जी क्यों रिक्वायर्ड है, ताकि आप force of attraction between nucleus and electron को क्या कर सकें, ओवरकम कर सकें। तो उसके लिए आप इसको एनर्जी सप्लाई करते हैं। स्टूडेंट्स यहां पे मैग्नीशियम के अंदर अब रह जाते हैं 11 इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब ये हुआ कि टर्न बाय टर्न आप बारी बारी हर इलेक्ट्रॉन को क्या कर देंगे, रिमूव कर सकते हैं। यानी टोटल आप मैग्नीशियम में से कितने इलेक्ट्रॉन निकालेंगे, 12। यानी मैग्नीशियम की कितनी IONIZATION ENERGIES हैं, 12। जैसे पहला आपके सामने लिखा हुआ है to remove the first electron that is I dot E one. दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए अगेन आप एनर्जी सप्लाई करेंगे तो इसे बोलेंगे I dot E two, second IONIZATION ENERGY, और ये कितनी है, 1450 किलो जूल पर मोल। इसी तरह स्टूडेंट्स आप तीसरा इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए उसको एनर्जी सप्लाई करेंगे तो एम जी थ्री प्लस बन जाएगा, और उसके लिए IONIZATION ENERGY कितनी रिक्वायर्ड है, double seven three zero kilo joule per mole. इसी तरह से आप 12 तक करते जाएंगे। लेकिन स्टूडेंट्स याद रहिएगा, रखिएगा कि हम 12 के 12 इलेक्ट्रॉन को इजीली रिमूव नहीं करवा सकते। इसमें से फिजिबली जो इजीली इलेक्ट्रॉन मुमकिन है रिमूव करवाना, उनकी तादाद कम होती है। मैग्नीशियम के केस में वो कितनी है, 2। क्यों है वो इंशाल्लाह इसी लेक्चर के एंड पे हम डिस्कस भी करेंगे। बहरहाल इसको हम बोलते हैं कि ये इसकी क्या है, IONIZATION ENERGY। एक और जैसे स्टूडेंट मिसाल ले लीजिए, लिथियम है।
Lithium must be in gaseous state. Students, sir gaseous state में ही क्यों लेना है? क्योंकि बेटा जब आप गैशियस आइसोलेटेड को पहले देखें, आइसोलेटेड का मतलब होता है अलहदा, अलग अलग होना। गैशियस स्टेट में ही एटम अलग अलग होते हैं, क्योंकि जब आप लिक्विड या सॉलिड स्टेट की बात करते हैं तो उस केस में एटम एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, एसोसिएट होते हैं, जुड़े होते हैं, उनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाएगी, ज्यादा। और अभी हमने पढ़ा कि जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा हो जाएगी तो इलेक्ट्रॉन को निकालना भी क्या हो जाएगा, मुश्किल, उसके लिए हमें एनर्जी क्या देना पड़ेगी, ज्यादा। तो इसको हम किस लिए ले लेते हैं, गैशियस स्टेट में। तो जब ये गैशियस स्टेट में लिथियम लेते हैं, इसमें से हम क्रैक कराते हैं इसको एनर्जी सप्लाई, और इसका एक इलेक्ट्रॉन क्या कर देते हैं, रिमूव। तो यहां से ये यूनिक पॉजिटिव आयन बन जाता है। इसके लिए जो हमें एनर्जी रिक्वायर्ड होती है दैट इज, पहला इलेक्ट्रॉन निकला है तो आप इसको I dot E one भी कह सकते हैं, 520 किलो जूल पर मोल। तो स्टूडेंट्स यहां तक हमारी ये बात क्लियर हो गई कि जब आपने IONIZATION ENERGY की बात करनी है तो इसके लिए आपको क्या करवाना पड़ेगी, energy supply in the form of heat. तो इसका मतलब ये हुआ कि मैं यहां से ये लिख सकता हूं कि जो IONIZATION ENERGY है that is always endothermic process, यानी जब भी आपने किसी एटम में से इलेक्ट्रॉन को रिलीज करवाना है तो आपको हमेशा एनर्जी देना पड़ेगी। इसी वजह से मैंने इसे क्या कहा, एंडोथर्मिक प्रोसेस। अच्छा स्टूडेंट, एक बात बड़ी इंटरेस्टिंग है, मैंने बार-बार जिक्र किया एनर्जी देंगे in the form of heat, लेकिन याद रखिएगा कि आप फोटॉन्स यानी लाइट को गिरा के भी IONIZATION करवा सकते हैं। बहरहाल हम उस केस को डिस्कस अभी नहीं करेंगे। That is always endothermic process. Students याद रखिएगा कि जो IONIZATION ENERGY है that is the qualitative measurement of stability of atom. Students बड़ी बेहतरीन बात करने जा रहा हूं, क्वालिटेटिव मेजरमेंट, यानी ये क्वालिटेटिव मेजरमेंट है किसकी, स्टेबिलिटी ऑफ एटम। आपको एक शॉर्टकट बता रहा हूं कि याद रखिएगा कि जो IONIZATION ENERGY है that is directly proportional to stability and stability is inversely proportional to reactivity. Student, इस शॉर्टकट को याद रखिए, मैं इसको जस्टिफाई भी कर सकता हूं। जैसे मैं आपसे कहता हूं कि पीरियोडिक टेबल में एक बड़ा ही वेल नाउन ग्रुप है जिसे आप क्या बोलते हैं, नोबल गैसेस। स्टूडेंट्स, ये जो नोबल गैसेस हैं, these have highest, these have highest IONIZATION ENERGY. इनकी IONIZATION ENERGY क्या है, हाईएस्ट। क्यों है वो भी डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। हाईएस्ट IONIZATION ENERGY, अगर IONIZATION ENERGY इसकी हाईएस्ट है तो इसका मतलब है कि इनकी क्या है, हाईएस्ट स्टेबिलिटी। और अगर इनकी स्टेबिलिटी हाईएस्ट है तो बताइएगा कि इनकी क्या है, लोएस्ट, लोएस्ट रिएक्टिविटी। और स्टूडेंट्स यही तो बात है कि आप इन नोबल गैसेस को क्या बोलते हैं, इनर्ट गैसेस। तो आज ये पता चला कि सर ये इनर्ट इस वजह से कहलाती हैं क्योंकि इनकी रिएक्टिविटी क्या होती है, बहुत ही कम होती है। क्यों बहुत कम होती है? क्योंकि ये स्टेबल होती हैं। स्टेबल क्यों है? क्योंकि इनकी हाईएस्ट क्या है, IONIZATION ENERGY। एक और मिसाल ले लीजिए स्टूडेंट्स, आपके पास हैं अल्कली मेटल्स जिन्हों, जिनको आपने डिस्कस किया प्रीवियस लेक्चर में भी, और इनमें शामिल है भला कौन कौन सी, लिथियम, सोडियम, पोटासियम, रूबिडियम, सोन, इसी तरह से। अल्कली मेटल्स हैव लोएस्ट, अब ये वैसे आपको खुद बताना चाहिए, लोएस्ट IONIZATION ENERGY। अगर IONIZATION ENERGY लोएस्ट है तो इसका क्या मतलब है, हाईली क्या है, अनस्टेबल। तो स्टूडेंट्स अगर ये हाईली अनस्टेबल हैं तो इसका क्या मतलब है कि ये क्या है, highly reactive metals of the periodic table. मिसाल आप मैट्रिक में प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़ के आए हैं, सोडियम अल्कली मेटल है। अगर आप सोडियम को प्रिजर्व करने के लिए केरोसिन ऑयल में रखते हैं, मट्टी के तेल में रखते हैं, अगर आप उसको ऐसे हवा में रखेंगे तो उसको फौरन आग लग जाएगी। इसका मतलब क्या है कि उसकी रिएक्टिविटी क्या है, बहुत ही ज्यादा। तो ये स्टूडेंट्स इसी तरह से फिर मैंने साबित कर दिया कि that is a qualitative measurement. अब आ जाइए स्टूडेंट्स, अब हम डिस्कस करते हैं कि वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो IONIZATION ENERGY पर इफेक्ट करते हैं। जी स्टूडेंट्स, फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग, इन्फ्लुएंसिंग का मतलब होता है असर अंदाज होना।
किस पे? IONIZATION ENERGY पे। स्टूडेंट्स, इसमें जो सबसे पहला फैक्टर हम डिस्कस करने जा रहे हैं, IONIZATION ENERGY डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके? Effective nuclear charge. Dear students, मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में न्यूक्लियर चार्ज और इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज का फर्क बड़ा क्लियरली समझाया है, ठीक है। अब बहरहाल ये याद रखिएगा कि जो IONIZATION ENERGY है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज के। इसका मतलब है कि किसी एटम में जितना न्यूक्लियस का चार्ज, जितना न्यूक्लियस का होल्ड क्या होगा ज्यादा, उसकी अपने इलेक्ट्रॉन के ऊपर पकड़ जो है वो भी क्या होगी उतनी ज्यादा। इसका मतलब है वहां से इलेक्ट्रॉन को निकालना क्या होगा उतना ही मुश्किल, यानी उसकी IONIZATION ENERGY क्या होगी बहुत ज्यादा। दूसरा जो फैक्टर आता है स्टूडेंट्स वो है IONIZATION ENERGY is inversely proportional to the shielding और स्क्रीनिंग इफेक्ट। अगेन स्टूडेंट्स, आपने शील्डिंग और स्क्रीनिंग इफेक्ट पढ़ा है, थोड़ा सा आपको बता देता हूं कि शील्डिंग इफेक्ट क्या है। न्यूक्लियस की अट्रैक्शन का डिक्रीज होना किस पर? वैलेंस शेल में मौजूद इलेक्ट्रॉन पर। तो जितना शील्डिंग इफेक्ट क्या होगा ज्यादा, न्यूक्लियस का अपने वैलेंस शेल में मौजूद इलेक्ट्रॉन के ऊपर होल्ड भी क्या हो जाएगा कम। जब होल्ड कम हो जाएगा तो उसका वहां से रिमूव होना भी क्या हो जाएगा आसान, और जब रिमूव होना आसान हो जाएगा तो उसकी IONIZATION ENERGY भी क्या हो जाएगी कम। तीसरा स्टूडेंट फैक्टर है that IONIZATION ENERGY is inversely proportional to atomic radius of atom. सोचे जरा, खुद जरा सोचें इसकी क्या लॉजिक होगी, क्योंकि बेटा जितना एटम का रेडियस क्या होगा ज्यादा, जितना साइज ज्यादा होगा, इसका मतलब ये होगा कि उसके ऊपर उस, उस जितना साइज ज्यादा होगा इसका मतलब है कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से उतना दूर होगा, उसके ऊपर न्यूक्लियस का होल्ड, अट्रैक्शन, चार्ज उतनी क्या होगी कम। इसका मतलब है जब अट्रैक्शन कम होगी साइज के बड़ा होने की वजह से, तो उस इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना क्या हो जाएगा आसान, यानी उसकी IONIZATION ENERGY क्या हो जाएगी कम हो जाएगी। चौथा स्टूडेंट फैक्टर है जो इसको इफेक्ट करता है, that is nature of the orbital, यानी आपने जो इलेक्ट्रॉन रिमूव करना है वैलेंस शेल से, वो वैलेंस शेल के किस ऑर्बिटल में मौजूद है। स्टूडेंट बहुत ध्यान से समझिएगा जरा, ये बात बड़ी इंटरेस्टिंग है। फर्ज कर लीजिए कि मेरे पास एक एटम है, कोई भी एटम है, सपोज कर लेते हैं, उसमें पहला शेल है, दूसरा शेल है, तीसरा शेल है, चौथा शेल। स्टूडेंट जब आप चौथे शेल में पहुंचते हैं तो चौथे शेल के अंदर कौन-कौन से ऑर्बिटल हैं? उसमें मौजूद होगा फोर एस, उसमें होगा फोर पी, उसमें होगा फोर डी और उसमें होगा फोर एफ। आप ऐसे समझ लीजिए कि मेरे पास चार एटम हैं। एक एटम ऐसा है जिसके वैलेंस शेल में मौजूद जो ऑर्बिटल है वो है फोर एस, एक ऐसा है जिसके वैलेंस शेल में मौजूद जो ऑर्बिटल है वो है फोर पी, एक में फोर डी, एक में फोर एफ। तो स्टूडेंट्स मुझे बताइएगा कि इनमें से सबसे मुश्किल इलेक्ट्रॉन निकालना किस में से है? आप कहेंगे सर उस ऑर्बिटल में से इलेक्ट्रॉन निकालना सबसे मुश्किल है जो न्यूक्लियस के सबसे करीब है। जो न्यूक्लियस से जितना दूर होगा उसका न्यूक्लियस का उसके उसमें मौजूद इलेक्ट्रॉन के ऊपर होल्ड भी क्या होगा, कम, उसका निकलना भी क्या हो जाएगा, आसान। थोड़ी सी एनर्जी देंगे फटाफट वो इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। तो आपने देखा कि अगर मेरे पास चौथा शेल है तो तो चौथे शेल में, फोर्थ शेल में सबसे पहले एस आता है, फोर एस, फिर आता है फोर पी, फिर आता है फोर डी, फिर आता है फोर एफ। तो सबसे पहले आया एस, इसका मतलब है कि एस के ऊपर न्यूक्लियस का होल्ड सबसे ज्यादा है, इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन के ऊपर न्यूक्लियस की पकड़ सबसे ज्यादा है। तो यहां से अगर आपने इलेक्ट्रॉन निकालना है तो उसके लिए आपको एनर्जी सबसे ज्यादा देना पड़ेगी, और एफ के ऊपर कम है तो उसको इलेक्ट्रॉन को निकालना भी क्या है, आसान। सो बात यह तय हुई कि सर सबसे मुश्किल इलेक्ट्रॉन का निकलना किस में से है, एस में से, फिर सर किस में से है, पी में से, फिर किस में से है, डी में से, और फिर एफ। चीजें कंसेप्चुअली पढ़नी है ताकि अगर कोई कमी रह गई है फर्स्ट ईयर में भी तो अब ये पूरी हो जाए, ताकि आके आगे जाके आपको एंट्रेंस टेस्ट में बहुत फायदा हो। स्टूडेंट्स ये तो था चौथा, पांचवें नंबर पे आ जाइए, IONIZATION ENERGY डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन।
Students, IONIZATION ENERGY directly proportional है स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे। इसको मैं थोड़ा सा आपके सामने जरा डिटेल से बात करना चाह रहा हूँ। स्टूडेंट्स, याद रखिएगा कि ऑर्बिटल जो है, जो ऑर्बिटल जो है ये दो तरह से स्टेबल होता है। कोई भी ऑर्बिटल, ऑर्बिटल जो है ये दो तरह से स्टेबल होता है, या तो ये ऑर्बिटल क्या हो, हाफ फिल्ड, मैं एक्सप्लेन, एक्सप्लेन कर देता हूँ स्टूडेंट्स इसको, या ये ऑर्बिटल क्या हो, फुली फिल्ड। मसलन अगर आप बात कर लें एस की, एस में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं, दो, तो एस या तो दो इलेक्ट्रॉन जब होंगे तब स्टेबल होगा, या जब उसमें कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, एक। पी की बात कर लीजिए, पी में फर्स्ट ईयर में छठे चैप्टर में, सॉरी पांचवें चैप्टर में आपने पढ़ा है, पी में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं, छह, तो पी कब कब स्टेबल होगा, जब कितने हो, छह या तीन। डी कब कब स्टेबल होगा, दस या पांच। यानी बात ये करना चाह रहा हूं कि ये जो कॉन्फ़िगरेशन आप लिखते हैं, एस में एक, पी में तीन, डी में पांच, एफ में सात, या तो ये स्टेबल है, या एस में दो, पी में छह, डी में दस और एफ में फोर्टीन। स्टूडेंट्स मैं आपको और आसान कर देता हूं, मतलब मैं अगर पी की बात करूं इसमें से, ताकि आपको समझने में क्या हो जाए, आसानी हो जाए। तो पी की मैं अब बनाने लगा हूं तीन, तीन तरह से इसको कॉन्फ़िगरेशंस को ड्रा करने लगा हूं। अब आपने मुझे खुद बताना है सोच। देखिएगा स्टूडेंट्स, फर्ज कर लें कि ये है कॉन्फ़िगरेशन, ये। अब जरा गौर कीजिएगा कि ये पी के मैंने बनाए ऑर्बिटल्स, तो इस वक्त पी में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार। इस चार का मतलब ये है बेटा कि या तो ये क्या है, पार्शियली फिल्ड, या आप इसे कह सकते हैं दैट इज इनकम्प्लीटली फिल्ड। अब ये पार्शियली फिल्ड है या इनकम्प्लीटली फिल्ड है, ना तो हाफ है ना फुली फिल्ड है, इसका मतलब है कि ये कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, अनस्टेबल। और अगर ये कॉन्फ़िगरेशन, अगर ये अनस्टेबल है तो इसका मतलब ये होगा बेटा कि इसकी क्या होगी, लोएस्ट IONIZATION ENERGY। इसके बरक्स ये केस देख लीजिए, अगर आप इस केस को देखते हैं तो यहां पे जो P है ये एग्जैक्टली क्या है, हाफ फिल्ड है। अब एग्जैक्टली हाफ फिल्ड होने का क्या मतलब है? हाफ फिल्ड होने का मतलब है कि ये क्या है, स्टेबल। और अगर ये स्टेबल है तो इसका मतलब ये होगा कि इसकी क्या है, हाई IONIZATION ENERGY। स्टूडेंट्स ये केसेस याद रखिएगा क्योंकि अभी मैंने वेरिएशन को डिस्कस करना है तो ये काम आएंगे। और आखिरी अगर केस डिस्कस करूं, अब मैंने इसको क्या कर दिया, fully filled, that is this is fully filled. Students जब ये फुली फिल्ड होगा तो ये हाईली स्टेबल होगा। जब ये हाईली स्टेबल होगा तो इसकी क्या होगी, हाईएस्ट IONIZATION ENERGY। स्टूडेंट्स इन कॉन्सेप्ट्स को जहन में रखिएगा, ये अभी जब हम पीरियोडिक टेबल में इनकी वेरिएशन करेंगे तो पढ़ेंगे तो इसमें आप में बहुत ये फायदेमंद होगा। स्टूडेंट्स अब मैंने ये आपके सामने फैक्टर डिस्कस कर दिए। अब हम इन फैक्टर्स को जहन में रखते हुए, इनको देखते हुए पीरियोडिक टेबल में वेरिएशन पढ़ते हैं, किसकी, IONIZATION ENERGY। जी स्टूडेंट, पीरियोडिक ट्रेंड्स। स्टूडेंट्स किसके periodic trends of the IONIZATION ENERGY, किसमें, इन द पीरियोडिक टेबल। तो हमने प्रीवियस लेक्चर में भी पढ़ा है कि पीरियोडिक टेबल में एलिमेंट्स को दो तरह से हम बुनियादी तौर पर डिस्कस करते हैं, एक है ग्रुप्स और दूसरा है पीरियड्स। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं variation within a group. Group में IONIZATION ENERGY कैसे वेरी करती है। स्टूडेंट्स जब भी आप ग्रुप की बात करते हैं ना, तो याद रखिएगा कि ग्रुप के लिए हम भला क्या बोलते हैं, इन अ ग्रुप, इन अ ग्रुप, किसी भी ग्रुप में फ्रॉम टॉप टू बॉटम, किसी भी ग्रुप में टॉप टू बॉटम जाते हुए, टॉप टू बॉटम से मुराद कंफ्यूज ना होइएगा, टॉप टू बॉटम से मुराद जैसे hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium. होता क्या है कि नंबर ऑफ शेल्स क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। स्टूडेंट्स जब नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज करते हैं तो क्या होता है, शील्डिंग इफेक्ट क्या करता है, increase. Students, जब शील्डिंग इफेक्ट इंक्रीज करता है तो एटॉमिक साइज क्या करता है? इंक्रीज। स्टूडेंट्स, जब एटॉमिक साइज इंक्रीज करता है तो बताएं जरा सोच के, अभी आपने पढ़े हैं सारे फैक्टर्स, जब एटॉमिक साइज इंक्रीज करता है तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या करता है? डिक्रीज। जब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज मेरा पुत्र डिक्रीज करता है तो IONIZATION ENERGY भी क्या करती है? डिक्रीज। अब ये चीजें बिल्कुल सीक्वेंस में मैंने बात की कि जैसे ही ये सारी shell increase, effective shielding effect increase, atomic size increase, तो क्या लफ्ज़ लिखा? इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या करता है? डिक्रीज करता है। तो IONIZATION ENERGY भी क्या करेगी? डिक्रीज। स्टूडेंट्स, मिसाल ले लीजिए, जैसे हमारे पास है अल्कली मेटल। अल्कली मेटल्स या first A group, first A group की चले मिसाल ले लें। फर्स्ट ए ग्रुप में हमारे पास क्या है? Hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. तो स्टूडेंट्स, जब आप ग्रुप में टॉप टू बॉटम आ रहे होते हैं तो आप देख रहे हैं कि साइज क्या करता है? इंक्रीज। न्यूक्लियस की अपने इलेक्ट्रॉन के ऊपर होल्ड, पकड़ क्या हो जाती है? कम, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं कि इनकी IONIZATION ENERGY भी क्या कर रही है? डिक्रीज कर रही है। इसी चीज को आप ग्राफ में देख लें कि जब आप ग्राफ देखते हैं तो जो ग्राफ है, कर्व है for the IONIZATION ENERGY and the atomic number, तो वो कर्व जो है जैसे जैसे आप ग्रुप में बॉटम साइड पर आ रहे हैं वो कर्व अपवर्ड नहीं जा रही, बल्कि कर्व क्या आ रही है? डाउनवर्ड। इसका क्या मतलब है कि IONIZATION ENERGY क्या करती है? डिक्रीज करती है। एक और एग्जांपल ले लीजिए स्टूडेंट्स, हेलोजेंस। हेलोजेंस हमारे पास सेवेंथ ए ग्रुप है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। तो स्टूडेंट्स, इसमें भी जब आप ग्रुप में टॉप टू बॉटम जाते हैं तो साइज के इंक्रीज करने की वजह से आप देख सकते हैं कि इनकी IONIZATION ENERGY क्या कर रही है? डिक्रीज कर रही है। तो स्टूडेंट्स, ये तो वेरिएशन थी हमारे पास किस में? इन अ ग्रुप। अब आइए डिस्कस करते हैं variation of IONIZATION ENERGY in the periods. Students, जब हम पीरियड्स की बात करते हैं तो पीरियड्स के लिए हम लिखते हैं कि इन अ पीरियड, किसी भी पीरियड में लेफ्ट टू राइट, ग्रुप के लिए था स्टूडेंट टॉप टू बॉटम और इसके लिए left to right, left to right क्या होता है जी? लेफ्ट टू राइट जाते हुए नंबर ऑफ शेल्स स्टूडेंट्स रहते हैं same, number of shells same, shielding effect भी ऑलमोस्ट, मैंने बड़ी डिटेल से बात की हुई है, सेम और ऑलमोस्ट सेम, ऑलमोस्ट क्या रहता है सेम। फिर स्टूडेंट्स लेकिन क्या होता है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या करता है, इंक्रीज। जब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज करता है तो एटॉमिक रेडियस डिक्रीज, और जब स्टूडेंट्स एटॉमिक रेडियस डिक्रीज करता है तो हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, IONIZATION ENERGY क्या करती है, इंक्रीज। तो स्टूडेंट्स अब ये बात तय हो गई कि पीरियड्स में left to right IONIZATION ENERGY क्या करती है, इंक्रीज। स्टूडेंट्स मेरे पास सेकंड पीरियड के एलिमेंट्स, सेकंड पीरियड में मेरे पास क्या है, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine and neon. Students ये मेरे पास सेकंड पीरियड के एलिमेंट हैं, मैं इनके ऊपर ग्रुप नंबर भी मेंशन कर देता हूँ। जैसे लिथियम के ऊपर फर्स्ट ए है, बेरिलियम के ऊपर सेकंड ए है, बोरॉन के ऊपर थर्ड ए है, और साथ ही मैंने इनकी IONIZATION ENERGIES को भी क्या कर दिया, मेंशन कर दिया। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं कि लेफ्ट टू राइट जाते हुए चूंकि साइज डिक्रीज कर रहा है तो इसी वजह से न्यूक्लियस का होल्ड क्या करता है, इंक्रीज, और IONIZATION ENERGY भी क्या करती है, इंक्रीज करती है।
स्टूडेंट्स, इसी चीज को ग्राफ की मदद से जरा देखिए। अगर मैं ग्राफ ड्रॉ करता हूं between IONIZATION ENERGY and atomic number, तो मेरे पास ये कुछ रिजल्ट्स हासिल होते हैं। स्टूडेंट, इस रिजल्ट में दो जगह पे आपको एक्सेप्शन नजर आ रही है। अभी मैंने कहा ना लेफ्ट राइट इंक्रीज करती है, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen. तो अगर आप गौर करें कि लिथियम से बेरिलियम तक IONIZATION ENERGY इंक्रीज करती है, बिल्कुल ठीक है। बेरिलियम से बोरॉन तक भी IONIZATION ENERGY क्या करनी चाहिए, इंक्रीज। लेकिन आप देख रहे हैं कि बेरिलियम से बोरॉन पर IONIZATION ENERGY इंक्रीज नहीं करती, हालांकि बोरॉन की ज्यादा होनी चाहिए, पर बोरॉन की IONIZATION ENERGY क्या होती है, कम। एक चीज। दूसरा स्टूडेंट यहां पे ऑब्जर्व कीजिएगा कि जैसे आप आगे चलते जाते हैं boron, carbon, nitrogen, nitrogen and oxygen, तो स्टूडेंट्स नाइट्रोजन की IONIZATION ENERGY कम होनी चाहिए और ऑक्सीजन की क्या होनी चाहिए, ज्यादा। लेकिन आप गौर कर रहे हैं कि हो क्या रहा है यहां पर, यहां पर ऑक्सीजन की कम है और नाइट्रोजन की क्या है, ज्यादा। यानी यहां पे मेरे पास कितनी एक्सेप्शंस आ गई, दो। तो मैं इसको कहता हूं कि बुनियादी तौर पे क्या हुआ कि elements of group third A, students याद रहे कि थर्ड ए में सारे ही अब बोरॉन, एल्यूमिनियम, गैलियम वगैरह, and elements of group six A, कौन कौन से हैं इसमें students, oxygen, sulphur, selenium, ATC, show abnormal behaviour. Abnormal का मतलब है जो कि नॉर्मल ना हो, हमारे कॉन्सेप्ट के मुताबिक ना हो, बल्कि डेविएट करे, एबनॉर्मल बिहेवियर। स्टूडेंट्स अब इस चीज को समझना है कि सर ऐसा क्यों होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बात कर लेता हूं सेकेंड ग्रुप में किसकी, बेरिलियम। बेरिलियम का एटॉमिक नंबर स्टूडेंट्स कितना होता है, 4, one S two, two S two. इसी तरह थर्ड ए ग्रुप में हमारे पास है बोरॉन 5, जिसका क्या मतलब है, one S two, two S two, two P one. Students मैंने अभी आपके साथ पॉइंट डिस्कस किया कि IONIZATION ENERGY डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के, और मैंने आपसे कहा कि हाफ फिल्ड या फुली फिल्ड जो ऑर्बिटल्स हैं ये क्या होते हैं, ज्यादा स्टेबल, और इनकी IONIZATION ENERGIES भी क्या होती हैं, ज्यादा होती हैं। गौर कीजिएगा स्टूडेंट्स, अगर मैं बेरिलियम की बात करता हूं तो बेरिलियम का जो वैलेंस ऑर्बिटल है दैट इज कंप्लीटली फिल्ड, ये क्या है, कंप्लीटली फिल्ड है। लेकिन अगर आप बोरॉन की बात करते हैं तो इसका जो वैलेंस ऑर्बिटल है ना तो ये कंप्लीटली फिल्ड है ना ही ये हाफ फिल्ड। इसका मतलब ये हुआ कि जो थर्ड ए ग्रुप के मेंबर्स हैं इनकी अनस्टेबल होती है क्या, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। स्टूडेंट्स आप इसकी रीजन ऐसे भी दे सकते हैं जैसे मैंने आपसे पहले कहा कि सबसे मुश्किल इलेक्ट्रॉन निकालना एस में से है, फिर किस में से है, पी में से। और अगर आप गौर करें तो बेरिलियम का जो वैलेंस ऑर्बिटल है वो बनता है एस, जिसके ऊपर न्यूक्लियस का होल्ड ज्यादा है, और बोरॉन का बनता है पी, इसके ऊपर न्यूक्लियस का होल्ड क्या है, कम। तो आप दोनों वजूहात बता सकते हैं, एक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिहाज से और दूसरा नेचर ऑफ ऑर्बिटल के लिहाज से। इसी तरह स्टूडेंट एक हमारे पास अभी एक्सेप्शन मैंने आपके सामने की सिक्स ए ग्रुप, पांचवें और छठे में आई। स्टूडेंट्स फिफ्थ ग्रुप में अगर आप बात करते हैं, फिफ्थ ए ग्रुप में तो हमारे पास आता है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर है सेवन, इसका क्या मतलब है, one S two, two S two, two P x, two P Y और टू पी जी, वन, वन और वन। स्टूडेंट्स इसी के साथ आप बात कर लें सिक्स ए ग्रुप की। सिक्स ए ग्रुप में हमारे पास आता है लेट्स सपोज ऑक्सीजन, मैं एक एक एलिमेंट की मिसाल ले रहा हूं, one S two, two S two, two P x, two P Y और टू पी जी। उसके मुताबिक पहले एक एक इलेक्ट्रॉन की फिलिंग अगर तो स्टूडेंट्स अब आप गौर कर सकते हैं कि अगर मैं नाइट्रोजन की बात करता हूं तो जो उसका वैलेंस ऑर्बिटल है वो क्या है, हाफ फिल्ड। लेकिन जब ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन का जो वैलेंस ऑर्बिटल है ये ना तो हाफ फिल्ड है ना ही फुली फिल्ड है, यानी यही जो कंसेप्ट अभी डिस्कस करके आया हूं कि हाफ फिल्ड स्टेबल है या फुली फिल्ड। तो आप कहेंगे कि सर नाइट्रोजन की IONIZATION ENERGY इस वजह से ज्यादा है, पांचवें ग्रुप की IONIZATION ENERGY इस वजह से ज्यादा है क्योंकि पांचवें ग्रुप का जो वैलेंस ऑर्बिटल है वो क्या है, हाफ फिल्ड। लेकिन जो छठा ग्रुप है इसकी IONIZATION ENERGY कम है क्योंकि अगेन इसकी क्या है, अनस्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फी सॉरी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन।
तो स्टूडेंट्स ये अच्छा ये एक्सेप्शन सेम इसी तरह से नीचे चलती जाएंगी। बेरिलियम के नीचे मैग्नीशियम, मैग्नीशियम के नीचे कैल्शियम एंड सोन, ऑक्सीजन के नीचे इसी तरह से सल्फर एंड सोन चलती रहेंगी। स्टूडेंट्स अब यहाँ पे मैं आपसे एक और कॉन्सेप्ट थोड़ा सा डिस्कस करना चाह रहा हूं, हायर IONIZATION ENERGIES। इसमें मिसाल ले लीजिए अगेन मैग्नीशियम, जैसा कि मैंने लेक्चर के स्टार्ट में भी आपको मिसाल दी। मैग्नीशियम की जब आप एग्जांपल लेते हैं तो मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर होता है 12 और आपके सामने इसकी पहली IONIZATION ENERGY लिखी है। पहली IONIZATION ENERGY का मतलब है to remove the first electron, that is 738 kilo joule पर मोल। इसी तरह जब मैग्नीशियम में से दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालते हैं that is called second IONIZATION ENERGY। क्या है second IONIZATION ENERGY? To remove the second electron after the removal of first electron. वो आती है मेरा पुत्र यहाँ पे आपके पास 1450 किलो जूल पर मोल, ये सेकंड होगी। इसी तरह मैग्नीशियम की देखिएगा थर्ड IONIZATION ENERGY, तो जब तीसरा इलेक्ट्रॉन, थर्ड IONIZATION ENERGY क्या है? To remove the third electron after the removal of second, वो मेरा पुत्र आपके पास आती है double seven three zero kilo joule पर मोल। स्टूडेंट्स आपने एक बात ऑब्जर्व की है कि जब फर्स्ट IONIZATION ENERGY है उसकी वैल्यू कम है, जो सेकंड IONIZATION ENERGY है ये उससे ज्यादा है, जो थर्ड है तो ये उससे ज्यादा है। इसका मतलब है जो चौथी IONIZATION ENERGY है वो थर्ड से भी क्या होगी, ज्यादा। तो जनरली यहाँ पे एक ट्रेंड क्या बना कि first IONIZATION ENERGY is less than second IONIZATION ENERGY is less than third and so on. Students अब इसकी वजह ढूंढते हैं। तो दोबारा से अगर आप गौर करें मैग्नीशियम की IONIZATION ENERGIES पर, तो जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन की रिमूवल होती जा रही है उसी तरह से इसमें प्रोटॉन की तादाद क्या होती जा रही है, ज्यादा। अब जैसे जैसे प्रोटॉन की तादाद ज्यादा होती जा रही है, न्यूक्लियस का अपने इलेक्ट्रॉन के ऊपर होल्ड भी क्या होता जा रहा है, ज्यादा। फॉर एग्जाम्पल जब आप मैग्नीशियम एटम, एटम की बात करते हैं तो उसमें 12 proton 12 electron. M G plus one uni positive ion की बात करते हैं तो 12 proton 11 electron. M G plus two di positive ion की बात करते हैं तो 12 प्रोटॉन 10 इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब यह हुआ कि the dominant positive charge holds the remaining electrons with greater force, with greater force and make the removal of the further electron more difficult. यानी प्रोटॉन की तादाद बढ़ती जा रही है इलेक्ट्रॉन के निकलने की वजह से, जिसकी वजह से न्यूक्लियस का अपने इलेक्ट्रॉन के ऊपर होल्ड क्या होता जा रहा है, ज्यादा, जिसकी वजह से उसकी IONIZATION ENERGIES क्या करती जाती हैं, इंक्रीज करती जाती हैं। तो ये स्टूडेंट्स हायर IONIZATION ENERGY का कंसेप्ट। अब आ जाइए, अब तक आप पढ़ चुके IONIZATION ENERGY के फैक्टर्स, उसकी पीरियोडिक टेबल में variation, higher IONIZATION ENERGIES। Students अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, कि the element which have the highest ionization energy in the periodic table is, और दूसरा the element which has the lowest ionization energy in the periodic table is. जरा जहन पे जोर डालें, आपने वेरिएशन पढ़ी तो जवाब आएगा sir highest ionization energy in the periodic table is of helium. पता चला कि हीलियम पीरियोडिक टेबल का सबसे स्मॉलेस्ट एटम है and lowest ionization energy in the periodic table is of caesium. याद रखिएगा स्टूडेंट्स, ये आपके लिए था, बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट था। स्टूडेंट्स, अब हम डिस्कस करते हैं IONIZATION ENERGIES के कुछ कॉन्सेप्ट्स, सॉरी कुछ एप्लीकेशंस के IONIZATION ENERGY को पढ़ के हमें केमिस्ट्री के हवाले से क्या-क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं एप्लीकेशंस ऑफ IONIZATION ENERGY। जी students, applications of IONIZATION ENERGY, इसमें सबसे पहली एप्लीकेशन है index of metallic character. Students, metallic character inversely proportional है IONIZATION ENERGY के। स्टूडेंट, हमने प्रीवियस लेक्चर में भी पढ़ा था कि मेटेलिक और नॉन मेटेलिक करेक्टर में फर्क, मेटल्स क्या हैं जो इजीली इलेक्ट्रॉन रिलीज कर सके। स्टूडेंट्स, इजीली इलेक्ट्रॉन उसी वक्त लूज होता है जब उसकी IONIZATION ENERGY क्या हो, कम। तो मेटेलिक करेक्टर और IONIZATION ENERGY एक दूसरे के साथ क्या है, इनवर्स। जितना किसी एलिमेंट की IONIZATION ENERGY कम होगी उसका मेटेलिक करेक्टर उतना ज्यादा, जितनी IONIZATION ENERGY ज्यादा उतना उसका मेटेलिक करेक्टर क्या होगा, कम। तो यहां से तीन पॉसिबिलिटीज बन गई। अगर लो IONIZATION ENERGY है then the element is metal, अगर हाई IONIZATION ENERGY है then the element is non metal, और अगर मॉडरेट वैल्यू है तो वो क्या है, मेटालॉइड। स्टूडेंट्स, अब मैं एक बड़ा बेहतरीन रिलेशन डेवलप करने लगा हूं। अभी आप पढ़ के आए कि पीरियड्स में left to right IONIZATION ENERGY क्या करती है, इंक्रीज। इसका मतलब ये हुआ कि लेफ्ट साइड पर जो एलिमेंट है उनकी IONIZATION ENERGY क्या है, कम, यानी वो क्या है, मेटेलिक। और राइट साइड पर जैसे आप मूव करेंगे उनकी IONIZATION ENERGY क्या है, ज्यादा, मतलब वो क्या है, नॉन मेटेलिक। स्टूडेंट्स, दूसरी एप्लीकेशन है हमारे पास strength of reducing agent. Students, reducing agent क्या होता है, जो दूसरों को रिड्यूस करे और खुद ऑक्सीडाइज हो। खुद ऑक्सीडाइज होने का क्या मतलब है कि वो इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, रिलीज। और जब इलेक्ट्रॉन रिलीज करना हो तो उसके लिए जरूरत होती है किसकी, IONIZATION ENERGY की। तो इसका मतलब ये हुआ कि reduce, strength of reducing agent inversely proportional है IONIZATION ENERGY के। जितनी IONIZATION ENERGY कम उतना इजीली इलेक्ट्रॉन रिलीज हो जाएगा। स्टूडेंट्स, इसका मतलब ये भी हुआ कि पीरियोडिक टेबल में जो अल्कली मेटल्स हैं इनकी IONIZATION ENERGY सबसे कम है, they are the best reducing agents in the periodic table.
स्टूडेंट, तीसरी एप्लीकेशन है हमारे पास रिएक्टिविटी ऑफ मेटल। स्टूडेंट्स, मुझे बताइएगा कि मेटल क्या है? मेटल वो है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज हो, जो इलेक्ट्रॉन रिलीज करे, और ये दोनों काम उसी वक्त होंगे जब उस एलिमेंट की IONIZATION ENERGY क्या होगी, कम। इसका मतलब है कि मेटेलिक करैक्टर भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, सॉरी रिएक्टिविटी ऑफ मेटल भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, IONIZATION ENERGY। आखिरी student application, prediction of the valency of element. Students, from the gaps in first, second, third, fourth and so on IONIZATION ENERGY, we can guess the valency of an element. यानी हम IONIZATION ENERGIES के दरमियान में जो गैप है, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, उनके दरमियान में जो गैप है उससे हम एलिमेंट की वैलेंसी को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। जैसे स्टूडेंट्स आप देख लीजिए कि मेरे पास सोडियम है, सोडियम की फर्स्ट IONIZATION जो एनर्जी है, यानी to remove the first electron, वो कितनी है भला, 496 किलो जूल पर मोल। इसी तरह सोडियम की जो सेकंड IONIZATION ENERGY है वो कितनी है स्टूडेंट्स, 4562.4 किलो जूल पर मोल। आप गौर कर रहे हैं, पहली है 496 और दूसरी है 4562.4 किलोग्राम, 4 किलो जूल पर मोल। आप गौर कर रहे हैं कि पहली और दूसरी के दरमियान में जो एनर्जी गैप है वो बहुत बहुत ज्यादा है, कम अज कम कुछ 7-8 गुना उसमें क्या है, एनर्जी गैप। इसका मतलब क्या हुआ स्टूडेंट्स कि जब दो IONIZATION ENERGIES के दरमियान गैप बहुत ज्यादा हो तो जो IONIZATION ENERGY कम होगी उस एलिमेंट की वैलेंसी भी उतनी होगी। जैसे सोडियम की पहली और दूसरी में गैप बहुत ज्यादा है तो जो कम वाली IONIZATION ENERGY है वही उसकी क्या होगी, वैलेंसी। कम वाली कौन सी है, 496, और 496 ही उसकी क्या होगी, उसके लिहाज से उसकी क्या होगी वैलेंसी, यानी 1। इसी तरह आप मैग्नीशियम के डाटे पे गौर कर लें तो पहली और दूसरी में जो गैप है वो बहुत कम है, यानी पहली IONIZATION ENERGY है 738, दूसरी है 1450, ऑलमोस्ट डबल हो गई। तीसरी है double seven four, double seven three zero, seven thousand seven hundred thirty kilo joule per mole, यानी दूसरी और तीसरी के दरमियान में जो गैप है वो दूसरी की निस्बत कम अज कम 4 से 5 गुना है। इसका मतलब है कि मैग्नीशियम अपना तीसरा इलेक्ट्रॉन लूज करना पसंद नहीं करता। तो जब तीसरी में बहुत ज्यादा गैप हो गया तो इसका क्या मतलब होगा कि उस वो कितनी वैलेंसी शो करेगा, जस्ट 2। तो अगर गैप बहुत ज्यादा है तो उस एलिमेंट की वैलेंसी कौन सी होगी, जो कम IONIZATION ENERGY के मुताबिक हो।
तो ये हमारे पास चार एप्लीकेशन थी। स्टूडेंट्स, मैंने कुछ डाटा कलेक्ट किया जो आपके सामने है, अगर आप देख सकते हैं तो मैं बेसिकली इस डाटे में आपको बताना चाह रहा हूँ कि IONIZATION ENERGIES के दरमियान में जब गैप आता है तो उस गैप से हम वैलेंसी को कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हैं। अगर आप सोडियम की बात करते हैं तो सोडियम की पहली और दूसरी IONIZATION ENERGY में ह्यूज डिफरेंस है, इसका मतलब है कि सोडियम प्लस वन शो करेगा। अगर आप मैग्नीशियम की बात करते हैं तो मैग्नीशियम की दूसरी और तीसरी IONIZATION ENERGY में बहुत डिफरेंस है। इसी तरह अगर आप एल्यूमिनियम की बात करते हैं तो एल्यूमिनियम के केस में तीसरी और चौथी के दरमियान में गैप बहुत ज़्यादा है। इसका मतलब है कि एल्यूमिनियम प्लस थ्री शो करेगा क्योंकि चौथी का जो फ़र्क है वो तीसरी की निस्बत बहुत ज़्यादा है। अगर आप सिलिकॉन की बात करते हैं तो उसकी चौथी और पांचवी में गैप बहुत ज़्यादा है। अगर आप फास्फोरस की बात करते हैं तो उसमें पांचवी और छठी, पांचवी और छठी का मतलब है कि फास्फोरस छः तक नहीं वैलेंसी शो करेगा, बल्कि कहाँ तक शो करेगा, सिर्फ माइनस फाइव तक वैलेंसी को क्या करेगा, शो करेगा। तो ये बताने का मकसद ये था कि आपको अंदाजा हो जाए कि गैप से हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं वैलेंसी। स्टूडेंट्स, आज के हमने इस लेक्चर में थारोली डिस्कस किया IONIZATION ENERGY को, उसके फैक्टर्स, वेरिएशंस और उसकी इंपॉर्टेंट जो चीज़ जो आपको कंसेप्चुअली स्ट्रॉन्ग करेगी, एप्लीकेशंस को डिस्कस किया। उम्मीद है कि आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा। स्टूडेंट्स, हमेशा याद रखिएगा कि कभी भी आपकी वजह से किसी दूसरे को नुकसान ना हो, हमेशा दूसरों की मदद का बाइस बने, कभी दूसरे के लिए नेगेटिव ना सोचें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप पे अपना रहम, करम, फजल फरमाए। अस्सलाम।